Welcome back to my YouTube channel World Literature आज जी topic हम लोग डिसकस करने वाले हैं वो है On the Ignorance of the Learned by William Hazlitt William Hazlitt का ये जो essay है आज हम इसकी summary को discuss करेंगे इसमें इनोंने क्या ideas और points दी हैं हम उनको भी discuss करेंगे सबसे पहले अपने writer को हम लोग discuss कर लेते हैं हमारे writer William Hazlitt जिनकी birth हुई थी 10 April 1778 में इनकी death हुई 18 September 1830 में English essayist थे, drama writer थे, साथी साथ literary critic भी थे painter थे, social commentator थे और philosopher थे अगर हम लोग इनके famous होने के बाद करें तो इनको greatest critics और essayist माना जाता है in the history of the English language में और इनको उन writer के साथ रखा जाता है जैसे के Samuel Johnson और George Orwell इन सभी writers के जो ideas हैं वो बहुत ज्यादा authentic होते हैं और इनमें बहुत ज्यादा एक interesting और curiosity होती है इनक ऐसे में क्योंकि यह essay ideas देते हैं जो के हम लोग normally essay ideas बागी writers की writings में नहीं पढ़ते हैं जैसे के आज को जो हमारा work है on the ignorance of the learned by William Hazlett इसमें बहुत unique idea इनोंने दिया है अब उसको हम लोग discuss करते हैं हमें start पे ऐसा कुछ quotations दी गई हैं उसके बाद इसकी जो language है बहुत जादा simple है spontaneous style है जैसे जैसे हम इसको read करते हैं इसके sentences बहुत जादा short हैं इसमें कोई tough metaphor यूज नहीं की गई over ornamentation यूज नहीं की गई means कि इसको बहुत जादा इसमें imagery language को यूज नहीं किया गया यहां फिर metaphors को यूज नहीं किया गया इस type की कोई चीज इसमें यूज नहीं की गई और इसमें जो examples दी गई हैं वो हमारी day to day life की इनके daily routine की जो हमारी life है वहां से इसमें examples ली गई गई है कि जो हमारी school के education है जो कि हमारा early time होता है school में जिसको हम लोग अपना formal education भी कहते हैं अब वो जो education है वो क्या करती है वो हमारे अंदर ignorance को पैदा करती है साथ इसाथ animosity को पैदा करती है means कि हम एक दूसरे से जो है ना वो नफरत करने लग जाते हैं अब आप देखते हैं जो हम लोग अपने छोटे लावल पे होते हैं अपनी early education होते हैं हम कह सकते हैं हम अपनी metric education या हमारे जो 10th grade सक जो education है उसमें क्या हमें सिखाया जाता है competition होता है topper और साथ ही साथ एक जो पीछे कुछ students कम पढ़ने वाले हैं उनके दरम्यान बहुत जादा competition चल रहा होता है toppers को बहुत ज़्यादा जो है उनकी तारीफ की जाती है या फिर उनको बहुत ज़्यादा अच्छे grades दिये जाते हैं और उनको जो है बहुत ज़्यादा value दी जाती है class में और जो बच्छे कम पढ़ने वाले हैं जिनका mind थोड़ा weak होता है उनको जो है वो क्या सिखाया जा तो automatically हमारे अंदर एक चीज आना start हो जाती है कि उसके marks मुसे ज़्यादा आएं मेरे marks कम आएं तो हम एक दूसरे से जो है वो नफरत करते हैं और साथी साथ इनोंने एक बहुत important चीज़ बताई है कि जो books है वो हमें वो चीज़ नहीं दे सकती हमें वो information नहीं दे सकती जो हम book learning है cannot replace experience कि जो हमारा experience है हम उसको कभी भी अपनी book learning से replace नहीं कर सकते है कि हमने books में ये पढ़ा है अब उन books में जो पढ़ने वाले चीज़ों को है हम practical चीज़ों से अगर compare करके देखे तो जो हमारा practical experience होगा अपनी life का वो हमारी summary में जो main point हमारा discuss करने वाला होगा वो यही होगा कि हम लोगों ने discuss करना है कि जो bookish students होते हैं वो इतने successful नहीं होते है अपनी life में या फिर जो हमारा अपनी life का experience होता है हमारा जो first hand experience है life का वो ज्यादा matter करता है rather than bookish होने से means कि हम लोग अगर कोई bookish person है तो वो एक lazy person होगा उसकी हम सारी characteristics आगे पढ़ने वाले हैं त कहते हैं कि अगर आप life को अच्छे से understand करना चाते हो या फिर आप life को अच्छे से truly learn करना चाते हो उसके बारे में कि actually में life है क्या आप actual true experience लेना चाते हो तो आप सिरफ books को पढ़ो नहीं या फिर life को पढ़ो नहीं बैठके books के अंदर आप उसमें actively participate करो अपनी regular जो आपकी school life भी है तो आप उसमें भी actively participate करो ना कि सिरफ आप एक library person बनके रह जाओ या फिर आप सिरफ books के साथ connect रहो real life से real world से real society से इन सब चीजों से connect रहना बहुत जादा जरूरी है further क्या कहते हैं इन्होंने कुछ points को discuss किया है traits of learned अब एक इनसान जिसको हम कहते हैं पढ़ा लिख लिखा इनसान है अब उसकी क्या traits इन्होंने बताई इन्होंने totally criticize की है कि अब जो बहुता पड़ा लिखा इनसान हमें लगता है actually में वो एक unreal world में रह रह रहा होता है अब उसकी unreal world भला क्या होती है उसके पास सिरफ bookish knowledge है उसके पास किताबों का ilm है और वो इस ilm को ना हर जो का अपना use करता रहता है अब उसको ये भी ने पता कि मेरे neighbor में रह कोन रहा है उसकी क्या condition चल रही है उसको अपने neighbor के बारे में कोई information नहीं होगी उसके बाद अगर हम लोग उससे कुछ पूछ लें अगर उसको ये तो याद होगा कि authors के नाम उनके works के नाम या फिर हम लोग कोई भी name से पूछ लें उसको उन सब के बारे में पता होगा अगर नहीं पता होगा तो उसको society के बारे में नहीं पता होगा उसे ये नहीं पता होगा कि actually made true human या फिर एक सचा इंसान या फिर एक अच्छे personality वाला इंसान होता को उने उसको वो judge नहीं कर सकता क्योंकि उसमें तो सिर्फ बुक्स पढ़ी हैं और बुक्स जो है वो यह नहीं बताती हैं आपको के एक परसन ऐसा होगा और एक परसन ये तो आप किसी से रोज मिलते हो, लाइफ को एक्सपीरियंस करते हो, उससे आपको बता है। बुक्स में से अपने जवाब को ढूना शूरू कर देगा, उसके पास कोई एक्शल नॉलेज ही नहीं है, उसके पास सिर्फ बुक्स नॉलेज है, जो सिर्फ वो बुक्स से लेता है और बुक्स की हद तक ही है, अगर प्रेक्टिकल लाइफ में आप उससे कोई भी चीज़ प होता है, almost in everything, कि वो किसी भी चीज़ के लिए complete नहीं होता है, यहां फिर कोई भी हमारी जो common sense है, यह उसको फुल्फिल नहीं कर सकता है, यह हमारी जो true knowledge है, यह उसको कम कर देता है, साथ ही साथ, true knowledge जो होता है ना, वो common sense से जुड़ा होता है, और जब हम बहुत ज़्यादा बुकिश हो जाते हैं, तो हम अपनी common sense की जो ability उसको कम करना start कर देते हैं, देखे, अब हम एक इनसान है, वो हर टाइम बुक्स को पढ़ता रहे, अब चाहे वो बुक्स कोई भी हो, अब उन बुक्स को पढ़ने से उसकी creativity कहा है, कि जो एक creative काम है, creative thoughts है, वो कहां से आपके अपनी thoughts तो आई ही ने रहे हैं, आपके mind में, means कि आप totally किस पे depend करें और books पे, और books जो हैं, वो हमारे knowledge को limit कर देती है, according to William Hazlitt, अब further क्या कहते हैं, इन्होंने अपने essay में एक और चीज़ को बहुत ज़्यादा, आपने essay के end में एक बात की है, कहते हैं कि Shakespeare जो है न और ये curiosity है कि आपने human genius को understand करना है, तो आप Shakespeare को जाके पढ़ें, या फिर उनको read करें, या लाइफ को देखें, अब जो जिसने human genius को लेना है, वो तो Shakespeare को जाके पढ़ेगा, और जिसने सिरफ और सिरफ books की learning की बात करनी है, या फिर कोई ऐसी बात करनी है कि जो Shakespeare को अगर दे कि अगर आपने genius इनसान देखना है, तो वो Shakespeare को पढ़कर आप देख सकते हैं, और अगर आपने सिरफ एक bookish person को देखना है, तो आप उन Shakespeare पे जो comments करते हैं, उनको जाके read कर लें, तो ये इन्हों ने यहाँ पर example दी है, उसके बाद इन्हों ने idler at school, idler वो होते हैं, जो के time-based करते हैं school में, अब यहाँ पर इन्हों ने idler के बारे में बात किये, कहते हैं कि कुछ लुदास, जो kids होते हैं, या पर students होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जिनका mind or dumb होता है, weak होता है, वो उन चीजों को understand नहीं कर सकते हैं, वो इन चीजों को understand चलें नहीं कर सकते बड़ जो हमारा educational system है, वो भी dumb है, वो dumb चीजों understand नहीं कर सकते हो, और वो जो school में dumb चीजों पढ़ाई जा रहे हैं, वो उपर से dumb है, means कि dumb इनसान एक dumb चीजों को कैसे समझेगा, यहाँ पर उन्होंने idler की favor में बात की है, उसके बाद इन्होंने काए कि एक greatest genius person होता है, व अपनी school life में, college life में, university life में बहुत जादा greatest man माया जाता है, टॉप पर उसको consider किया जाता है, बट practical life में जब वो आता है, तो उसके पास ना कोई job होगी, ना कोई career होगा, ना कोई professional life होगी, means कि यह depend आपके grades पी नहीं करता है, यह depend आपकी common sense पे करता है, आपकी creativity पे करता है कि आप कितने creative हैं अपनी practical life में, फिर इन्होंने mind के बात किये, कहते हैं कि कुछ लोग ना अपनी memory को use करते हैं, जिनकी sharp memory होती है, वो तो कुछ चीजों को याद रख लेते हैं, means के रटा लगा लेते हैं, books को, बट कहते हैं कि memory जो है ना वो इतनी powerful नहीं होते हैं, जितने appears sacred, कि जो nonsense है, उसको बहुत जादा जो है, वो मुकदस माल लिया जाता है, या फिर उसको बहुत जादा जो है, वो प्रेस्ट किया जाता है, कहते हैं कि हमारे हाना एक बड़ी चीज है, इसके बास बहुत जादा knowledge होता है, उसको God या Goddess माल लिया जाता है, जो कि nonsense thing है, means कि को बुख्जादा बुक्स परता हुए उसके बोहर ज़धा कॉटेशन जाधा हुए तो या उद इसको पूचा जाए ना उस ओथर looking बारे में तो वह उसकी बुहरत जार दाकॉटेशन जांगे हूं हो वो चाहे illiterate है, उसके पास education नहीं है, उसके पास किसी को judge करने का perception फिर भी ज्यादा होगा, उसके पास ज्यादा knowledge होगा, उसके पास common sense है, creativity है, वो अपने experience की base पे बता देगा कि ये person ऐसा है, इसमें ये चीजें हैं और ये चीजें qualities है, या फिर उसमें evil और जो good है, उसके अंदर फरक करने की जो एक sense है, वो होती है, एक villager में, rather than a city man, कि city man जो है, वो इस सीजें में भी differentiate नहीं कर सकता है, तो ये था हमारा essay जिसके अंदर इन्होंने actually में common sense की बात की है, उसको importance देनी चाहिए, हमें जो bookish knowledge है, उस पे depend नहीं करना चाहिए, हमें अपनी regular life में, अ writer की लिखी हुई books को पढ़ें, उसी का perception लें और अपना perception बना लें, यहां तो हम ये करें, कि हम writers की books को पढ़ें और उन books को पढ़कर उस knowledge को use करके, हम बाहर की world का perception बनाए, सिरफ हमें books पे depend नहीं करना चाहिए, हमें creative team पे focus भी करना चाहिए, I hope कि ये आपको ऐसे बहुत